आज की यह वीडियो शिक्षा शास्त्र यानी कि एजुकेशन की महासंग्राम होने वाली है। जो भी हमारे बीए सेकेंड सेमेस्टर के स्टूडेंट हैं, उनका सब्जेक्ट एजुकेशन यानी शिक्षा शास्त्र है, उनको ये वीडियो कंप्लीट जरूर देखनी चाहिए यदि उनकी परीक्षा कल परसों या फिर आने वाले दिनों में लगी है, क्योंकि आपकी परीक्षा में जो प्रश्न आने वाले हैं वो लगभग लगभग इसी वीडियो से आने वाले हैं। और आपको ये वीडियो जरूरी क्यों देखना है इसका रीजन मैं अभी बता दे रहा हूँ, क्योंकि इस वीडियो में पिछले साल के वो सारे क्वेश्चन इंक्लूडेड हैं जो परीक्षा में बार बार पूछे जा रहे हैं, इस बार भी आने की संभावना है। और उन सभी प्रश्नों के साथ साथ उसका उत्तर भी मैंने तैयार किया है ताकि आपको इधर उधर भटकने की आवश्यकता ना पड़े। सिर्फ और सिर्फ एक वीडियो देख लीजिए, बस आपकी सफलता आपके कदम चूमने लगी। ठीक है, तो चलिए वीडियो को शुरू करते बिना देरी के, ध्यान से समझते रहेंगे। देखिए आपका बीए फर्स्ट ईयर है यानी कि बीए प्रथम वर्ष है, और सेमेस्टर आपका सेकेंड है यानी कि द्वितीय सेमेस्टर है। सब्जेक्ट आपका शिक्षा शास्त्र यानी एजुकेशन है, और प्रश्न पत्र यानी क्वेश्चन पेपर का नाम है भारतीय शैक्षिक तंत्र का विकास एवं चुनौतियाँ। तो जितने भी क्वेश्चन होंगे वो आपके प्रश्न पत्र से संबंधित होंगे। तो चलिए हम बढ़ते हैं क्वेश्चन आंसर की ओर। ये सारे क्वेश्चन मैंने अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से तैयार किए हैं ताकि आपके एग्जाम में पूरी तरह हेल्पफुल साबित हो। तो चलिए शुरू करते हैं, और गारंटी मैं दे रहा हूँ कि प्रश्न आएंगे, आप लोग भरोसा करते हैं हमेशा, इस बार भी भरोसा करिए, आप लोग के प्रश्न, ये जो प्रश्न है परीक्षा में मिलेंगे आपको, ठीक है, जो मैं आपको बताने वाला हूँ और उत्तर भी बता रहा हूँ, तो आप लोग अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। ठीक है, तो पहला प्रश्न है आज की इस वीडियो का कि बौद्धकालीन शिक्षा का मुख्य उद्देश्य क्या था। बहुत सारे समय रहे हैं, बहुत सारे काल रहे हैं, उसमें शिक्षा का उद्देश्य क्वेश्चन आया, जैसे कि बौद्धकालीन शिक्षा का क्या उद्देश्य है, ठीक है, प्राचीन कालीन शिक्षा का उद्देश्य क्या है, ठीक है, और आधुनिक शिक्षा का उद्देश्य क्या है, जैसे कि इस समय शिक्षा का क्या महत्व है, क्या उद्देश्य है, ठीक है। इसी तरह बौद्ध काल का जो समय था उस समय शिक्षा का मुख्य उद्देश्य क्या था, या फिर पुराने समय में शिक्षा का उद्देश्य क्या था, ऐसा भी प्रश्न आ सकता है। तो यहाँ पर आपको सिर्फ बौद्धकालीन का उत्तर देना है। तो ध्यान से सुनेंगे, बौद्धकालीन शिक्षा के कुछ प्रमुख उद्देश्य थे, जैसे कि पहला था बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार करना, मतलब कि आपको शिक्षा इसलिए दी जाती थी, या फिर बौद्धकालीन जो शिक्षा थी उसका मुख्य उद्देश्य ये था कि भैया हो बौद्ध जो धर्म का है इसके बारे में लोग जानें, समझें और इसमें ज्वाइन हो, यानी कि बौद्ध धर्म को अपनाएं, ठीक है, समझें इसको, उसका प्रचार प्रसार करना था लोगों तक। उसके बाद दूसरा उद्देश्य था कि चरित्र का निर्माण करना, यानी कि जो आपका कैरेक्टर है, आप एक गुणवान व्यक्ति हैं, एक आप परफेक्ट इंसान हैं, ठीक है, उसका निर्माण करना और अच्छे तरीके से। मोक्ष की प्राप्ति, यानी कि जो आपको मोक्ष की प्राप्ति हो, ठीक है, आपके लाइफ को, आपके जीवन के, आपके जो आपका जीवन व्यतीत हो रहा है, ठीक है, आप हैं तो आपको मोक्ष की प्राप्त हो। व्यक्तित्व का विकास, यानी कि अपनी जो पर्सनालिटी है, जो आप हैं, आपका विकास हो, लोग लोग आपको जाने, आपके बारे में ए, सर्च करें, आपके बारे में किसी से सुने, ठीक है, यानी कुल मिला के व्यक्तित्व का विकास, यानी कि पर्सनालिटी, यानी कि अपने आप का विकास, लोग जाने आपको कि आप कौन हैं और आपको लोग जानने की इच्छा जताएं। जैसे कि बहुत सारे एक्टर होते हैं, बहुत सारे ऐसे सेलिब्रिटी होते हैं, नेता होते हैं, जिनके जिनको लोग जानने का प्रयास करते हैं और उनको देखने का प्रयास करते हैं, उनके साथ फोटो लेने का प्रयास करते हैं। उसी तरह ये भी उद्देश्य है व्यक्तित्व का विकास होना, ठीक है, पर्सनालिटी आपके अंदर जो क्वालिटी है उसका विकास होना। तो इस प्रकार लिखेंगे बौद्धकालीन शिक्षा के कुछ प्रमुख उद्देश्य, आपको पूरे नंबर मिलेंगे। बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, ध्यान रखेंगे।
अब अगला प्रश्न है, वैदिक काल में शिक्षा के प्रमुख उद्देश्य बताइए। देखिए अभी तक आपने देखा था कि बौद्धकालीन शिक्षा के उद्देश्य बताइए, क्वेश्चन आया था। अब वहीं पर एक और क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन है यहाँ पर मैं आपको बता दे रहा हूँ क्योंकि मैंने खुद से तैयार किए खुद से, तो इसलिए आपको थोड़ा यहाँ पर आ, ना समझ में आ रहा, लेकिन ये क्वेश्चन है जो मैंने राउंड कर दिया चारों ओर से, ये क्वेश्चन है कि वैदिक काल में शिक्षा के मुख्य उद्देश्य बताइए। तो चलिए जानते हैं। तो वैदिक काल में शिक्षा का मुख्य उद्देश्य था संस्कारों का विकास। संस्कारों का विकास आप लोग करना होता था, मतलब कि जो आपके कल्चर है, जो आपके रीति रिवाज है, जो रिस्पेक्ट है, उसके बारे में आप अच्छे से उसको समझे और दिन प्रतिदिन आप उसके प्रति बढ़ते रहें, ठीक है। संस्कार आपके बढ़ते रहें, संस्कार का विकास होना चाहिए, ठीक है। आत्मा की पवित्रता का विकास करना, यानी कि किसी भी आत्मा, मतलब कि भाई आपके अंदर कोई ना कोई आपका आत्मा है, हर इंसान के अंदर अपनी आत्मा होती है, ठीक है। तो आत्मा आपकी बहुत सारी मतलब कि ऐसे चीज़ें होती जो करने के लिए ए, कहता कि हाँ भाई ये काम कर दो, लेकिन बहुत सारी चीज़ें ऐसी जो आपकी आत्मा गवाही नहीं देगी कि हाँ ये गलत काम है, उसको मारो मत या फिर उसके साथ गलत व्यवहार मत करो। तो आत्मा की पवित्रता का विकास करना, यानी कि आपकी आत्मा पवित्र रहे, किसी को भी ना गाली दे, ना किसी से लड़ाई करे, ना किसी का बुरा बुरा भला सोचे या फिर उसके बारे में कहे। तो इस तरह पवित्र रहे और आप कभी भी इन सभी नेगेटिव वर्ड का यूज़ ना करें, तो इससे क्या होगा, आपकी पवित्रता का विकास होता रहेगा। व्यक्तित्व का विकास होना, यानी कि अपने आप का स्वयं का विकास होना, जो कि बौद्धिक, ठीक है, बौद्ध काल में भी था ये उद्देश्य। सामाजिक, ठीक है, सामाजिकता व नागरिकता का ज्ञान प्रदान होना, यानी कि समाज के बारे में और आप जिस भी देश के नागरिक हैं या फिर जहाँ के भी नागरिक हैं उसके बारे में जानकारी आपको होनी चाहिए, ठीक है, प्रदान करना। तो ये थे वैदिक काल में शिक्षा के कुछ प्रमुख उद्देश्य, जो कि पहला संस्कारों का विकास, दूसरा आत्मा की पवित्रता, तीसरा व्यक्तित्व का विकास, चौथा जो था वो सामाजिकता व नागरिक का ज्ञान प्रदान करना। ये बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, हमेशा फंसते हैं, इस बार भी फंसेंगे, नोट कर लीजिए। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है कि वैदिक काल में गुरु शिष्य संबंध बताइए, यानी कि वैदिक काल के समय में, यानी कि पुराने काल में जो गुरु हुआ करते थे और जो शिष्य हुआ करते थे उनके बीच संबंध आपको बताना किस प्रकार का था। आज के समय की बात की जाए तो जैसे टीचर स्टूडेंट, यानी कि जैसे कि मान लीजिए एग्जाम्पल के रूप में हम आपको पढ़ा रहे हैं तो हम टीचर हो गए और आप एक स्टूडेंट हैं, ठीक है, आप पढ़ रहे हैं, तो हमारे और आपके बीच संबंध के बारे में पूछता है। जब आप किसी भी कॉलेज में या फिर किसी स्कूल में एडमिशन लेते हैं जहाँ पर आप पढ़ाई करते हैं, तो वहाँ पर आपके टीचर भी रहते हैं और आप भी रहते हैं, तो आपके बीच और आपके टीचर के बीच कौन सा ऐसा बाउंडेशन है जो आपको आगे ले चलता है और एक दूसरे से बात करने पर मतलब कि और अच्छे से आप समझ सकें उनकी बातों को और उनकी राहों पर आप गुरु की राहों पर चल सकें ताकि आपका जो भविष्य है वो उज्जवल हो, ठीक है। तो वही बताना कि वैदिक काल में यानी पुराने समय में गुरु और शिष्य का संबंध किस प्रकार का था, तो जानते हैं।
कि वैदिक कालीन शिक्षा में गुरु शिष्य संबंध विशेष प्रकार के थे, बहुत ही विशेष, मतलब कि बहुत ही अलग था, यूनिक था और अच्छा था, जो कि अत्यंत मधुर था, मधुर था मतलब कि बहुत ही कोमल, बहुत ही मधुर, आत्मीय अनुकरणीय था, यानी कि आत्मा से एक दूसरे का प्रेम था, एक दूसरे का रिस्पेक्ट था, सम्मान था। वैदिक काल में जो गुरु यानी टीचर होते थे और शिष्य के मध्य भरोसे और ज़िम्मेदारी के संबंध हुआ करते थे, मतलब कि गुरु शिष्य पर भरोसा करता था और शिष्य गुरु पर पूरी तरह भरोसा करता था और कोई भी ज़िम्मेदारी हो तो गुरु पर सौंप कर देता था और गुरु भी शिष्य के ऊपर सौंप देता था और वो शिष्य अपने ज़िम्मेदारी पर खरा उतरता था, यानी कि गुरु जो भी कह देता था, जो भी वादा कर देता था उसे निभाता था और जो कह देता था उसको स्टूडेंट यानी जो शिष्य थे पहले के वो मानते भी थे, ठीक है। तो ज़िम्मेदारी और भरोसे का संबंध था, ठीक है, हुआ करते थे पहले। और गुरु शिष्य के साथ पुत्रवत भावना से व्यवहार करते थे, मतलब जो टीचर थे वो अपने शिष्य यानी कि अपने स्टूडेंट से ऐसे व्यवहार करते थे मानो उनके पुत्र हों, मानो उनके बेटे हों, तो इस प्रकार की भावना, इस प्रकार का व्यवहार करते थे। और शिष्य भी गुरु को पिता तुल्य मानकर उनकी सभी आज्ञाओं का पालन करते थे। और साथ साथ में जो वहाँ के स्टूडेंट थे यानी कि जो शिष्य थे वो भी अपने गुरु को अपने पिता के समान मानकर उनकी सभी कार्यों में हाथ बटाते थे और उनके सभी आज्ञा, उनके सभी नियमों का पालन करते थे, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे गुरु और शिष्य के बीच संबंध, जो कि बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, हमेशा आता है, इस बार भी आने की पूरी पूरी उम्मीद है। ओके, अगला प्रश्न है कि शिक्षा के सार्वभौमिकरण से क्या आशय है। ये क्वेश्चन कह रहा है कि शिक्षा के सार्वभौमिकरण से क्या आशय, यहाँ पर आशा है तो आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा, मैं बता दे रहा हूँ क्योंकि ये टाइप करने में थोड़ा मिस्टेक हो जाता है। क्या आशय है या फिर किसे कहते हैं। शिक्षा के सार्वभौमिकरण का अर्थ जानते हैं तो इसका अर्थ है प्रत्येक व्यक्ति को चाहे उसकी पृष्ठभूमि कुछ भी हो, गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्राप्त करने और जीवन में सफल होने के लिए आवश्यक ज्ञान और कौशल प्राप्त करने के लिए समान अवसर होने चाहिए। इसका मतलब है कि शिक्षा का सार्वभौमिकरण मतलब कि शिक्षा सभी तक पहुंचनी चाहिए और सभी लोग शिक्षा लेने की हक, हकदार हैं। सार्व मतलब कि सभी लोगों तक, ठीक है। ये आ, शिक्षा सभी के लिए अनिवार्य है और सभी को होनी चाहिए, वो किसी भी जाति का व्यक्ति हो, किसी भी किसी भी तरह का व्यक्ति हो, विकलांग हो, अपंग हो या फिर किसी भी मतलब कि किसी भी प्रकार का हो, वो आ, अपने गुणवत्ता को बढ़ाने के लिए शिक्षा को अपने जीवन में उतार सकता है, अपने जीवन में शिक्षा को जान सकता है, पढ़ सकता है, शिक्षा ले सकता है और सफल होने के लिए आवश्यक ज्ञान यानी कि जो आपके पढ़ाई आपकी होती है, ठीक है, और जो आपके स्किल्स होते हैं यानी कि जैसे कंप्यूटर हो गया, कोई आपके पास स्किल है, कोई मैकेनिक बन जाता है, कोई इंजीनियर बन जाता है, ठीक है, कोई जिसको मिस्त्री बोलते हैं वो भी बन जाता है। इसी तरह के कौशल, कौशल का मतलब है कंप्यूटर के बारे में जानकारी जैसे हो गई, ये आपके कौशल हो गए। आपको किसी बाइक बनाने के बारे में जानकारी, आपको मोबाइल बनाने की जानकारी, आपको कोई कंप्यूटर बनाने की जानकारी है, तो ये आपके क्या हो गए, स्किल्स हो गए। और ज्ञान का मतलब ये हो गया आपकी जो पढ़ाई लिखाई चलती है, ठीक है, नाइन्थ, टेंथ, इलेवेंथ, ये सब, ठीक है। तो यानी कुल मिला के सभी को शिक्षा ज़रूरी और सभी लोग इसको प्राप्त कर सकते हो, किसी भी जाति, धर्म या किसी भी कैसे भी हो, ठीक है। तो इस प्रकार परिचय लिखेंगे। अगला प्रश्न है कि राष्ट्रीय साक्षरता मिशन क्या है, जिसको आ, हम आपको कई बार बता भी चुके हैं, इस बार भी आपकी परीक्षा में आएगा। राष्ट्रीय साक्षरता मिशन किसे कहते हैं, राष्ट्रीय साक्षरता मिशन पर टिप्पणी लिखिए, ऐसा प्रश्न देखने को मिल सकता है। तो इसका उत्तर लिखेंगे कि राष्ट्रीय साक्षरता मिशन एन एल एम की स्थापना न केवल तीन आर पढ़ने, लिखने और अंकगणितीय अंकगणित में सभी को अन ठीक है आत्मनिर्भर बनाने के लिए की गई थी, बल्कि उन्हें समाज को प्रभावित करने वाले विकास के मुद्दों में अवगत कराने के लिए भी की गई थी। एक मतलब है राष्ट्रीय साक्षरता मिशन की जो स्थापना है, सिर्फ और सिर्फ ये लिखने पढ़ने या फिर अंकगणित या फिर इंग्लिश के बारे में जानकारी होने के लिए नहीं की गई, बल्कि आप समाज से प्रभावित हो सकें, समाज को जान सके और समाज के जो मुद्दे हैं उनके बारे में आपको जानकारी हो और उनको सॉल्व करने के बारे में, मतलब सॉल्व करने के बारे में आप सोच सोच सके और उसकी और आपके पास पावर हो, ठीक है, मतलब कि आप कुछ कर सके, तो इसके लिए भी की गई थी। तो इस प्रकार बेसिक परिचय लिखेंगे, बाकी डिटेल में आप अपने क्वेश्चन में इंटरनेट पर पढ़ सकते हैं। मैंने बेसिक परिचय यहाँ पर प्रस्तुत किया है बस। अगला प्रश्न बहुत ही पॉपुलर है कि उन्नीस सौ बावन नब्बे की जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति आई थी उसके बारे में आपको उल्लेख करना है। तो राष्ट्रीय शिक्षा नीति कई आई हैं, जिसमें से आपको आ, जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ बानबे में संशोधित की गई थी उसके बारे में लिखना है। तो संशोधित राष्ट्रीय शिक्षा नीति दो हज़ार सॉरी उन्नीस सौ बानबे के बारे में लिखना है कि उन्नीस सौ बानबे ने भारतीय शिक्षा प्रणाली को एक नया स्वरूप प्रदान किया, ठीक है। इसके द्वारा महिलाओं की शिक्षा में परिवर्तन लाया गया, इसके द्वारा महिलाओं की शिक्षा पर विशेष बल दिया गया एवं उनकी शिक्षा विभिन्न सुझाव पर प्रस्तुत किए गए। मतलब कि महिलाओं को भी बराबर हक मिलना चाहिए कि जिस प्रकार कोई व्यक्ति, किस प्रकार कोई लड़का अच्छे से हाई क्वालिफिकेशन ले सकता है या फिर कर सकता है, तो फिर तरह महिलाएँ जो लड़कियाँ होती हैं वो भी उन्हीं उन्हीं की तरह हाई क्वालिफिकेशन कहीं पर भी जाके पढ़ सकती हैं, ठीक है। और उनकी शिक्षा के लिए विभिन्न सुझाव प्रस्तुत किए गए और अलग अलग तरीके प्रस्तुत किए गए कि किसी भी माध्यम से जो आ, महिलाएँ हैं या फिर जो लड़कियाँ हैं वो किसी भी प्रकार से मनुष्य यानी कि जो हमारे स्टूडेंट हैं, सॉरी स्टूडेंट कह रहे हैं, जो हमारे बालक हैं, जो आ, लड़के हैं, वो किसी भी प्रकार से लड़ आ, मतलब कि लड़कियाँ जो हैं या महिलाएँ हैं वो लड़की पुरुषों से या फिर लड़कों से कम ना रह जाएं। कहीं पर भी जाके मतलब कि पढ़ाई कर सकती हैं, कितनी भी पढ़ाई कर सकती हैं हाई लेवल तक। और उनके लिए बहुत सारे सुझाव भी दिए गए हैं कि आप आसान तरीके से कैसे और आगे बढ़ सकते हैं। तो इस प्रकार बहुत ही इसमें अपडेशन किया गया है, इसमें जो संशोधित किया गया है राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ बानवे में, ठीक है। तो इसमें महिलाओं के बारे में बहुत ज़्यादा परिवर्तन लाया गया, बहुत इनको देखते हुए बहुत सारी चीज़ें इसमें बदली गई और सुझाव दिया गया। मुस्लिम कालीन शिक्षा के उद्देश्य बताइए, तो मुस्लिम कालीन शिक्षा के उद्देश्य भी क्वेश्चन आ सकता है। तो इसका उद्देश्य था इस्लाम धर्म का प्रचार प्रसार करना, यानी कि मुस्लिम जो, ठीक है, कालीन शिक्षा के जो उद्देश्य थे उसमें पहला जो था वो इस्लाम धर्म का प्रचार प्रसार करना, लोग जाने इसके बारे में समझें और उसको एक्सेप्ट करें। यह मुसल यह मुस्लिम कालीन शिक्षा का मुख्य उद्देश्य था। उस काल में मदरसों द्वारा भी इसी कार्य को मुख्य स्थान दिया गया था। सांसारिक सुख को मुख्य स्थान मुस्लिम समाज पुनर्जन्म में विश्वास नहीं रखते थे। उनके अनुसार इसी जन्म में सभी सुखों की प्राप्त कर लेनी चाहिए। यानी कि पहला उनका जो उद्देश्य था वो अपने धर्म, इस्लाम धर्म का प्रचार प्रसार करना, लोगों को जानकारी देना, लोग इसको समझें और इसको ठीक स्वीकार करें। और उनका मतलब ये था कि पुनर्जन्म में विश्वास नहीं करते थे कि हमारा पुनर्जन्म कैसे हुआ है, तो हम हमारे पास समस्याएं हैं या फिर हम गलत करेंगे तो हमारा जो परिणाम होगा नेक्स्ट जन्म यानी कि अगले जन्म वो गलत होगा। उनका मतलब यही था कि हम जिस जन्म मतलब कि जहाँ पर जन्म लिए हैं, ठीक है, जितने भी सुख हैं, जितने भी चीज़ें हैं, सब इसी जन्म में हम कर लेंगे, हम पुनर्जन्म पे विश्वास विश्वास नहीं करते, तो सभी सुखों को प्राप्त कर लेना चाहते हैं। तो इस प्रकार बेसिक परिचय लिखेंगे इसके बारे में। अगला है कि सर्व शिक्षा अभियान पर प्रकाश डालिए। सर्व शिक्षा अभियान, सब पढ़ें सब बढ़े। आपने सरकारी स्कूल, जो गवर्नमेंट स्कूल होते हैं, जो पाँच तक आठवीं तक होते हैं, उसमें आपने टैग लाइन देखी होगी, फिर बुक पे भी लिखा रहता है और स्कूल जो बोर्ड होता है वहाँ पर भी लिखा होता है कि सर्व शिक्षा अभियान सब पढ़ें सब बढ़ें, ठीक है। तो सर्व शिक्षा अभियान के बारे में जानते हैं। ये जो आ, एक मा एक तरीके से मान सकते हैं एक सर्व शिक्षा अभियान जो है वो अभियान ही है, ठीक है, लोगों तक शिक्षा पहुंचाने का। तो सर्व शिक्षा अभियान एस एस ए एक सरकारी योजना है जिसका उद्देश्य जो है समयबद्ध तरीके से प्रारंभिक शिक्षा को सार्वभौमिक बनाना। मतलब कि फिर सर्व शिक्षा अभियान जो योजना है इसका उद्देश्य यह है कि समय रहते समय को देखते हुए, ठीक है, प्रारंभिक शिक्षा जो है यानी कि शुरुआत की जो शिक्षा है बच्चों तक सभी तक पहुंचाना, सार्वभौमिक बनाना। इसकी शुरुआत 2001 में अटल बिहारी वाजपेयी के प्रधानमंत्रित्व काल में हुई थी। ध्यान रखेंगे, प्रारंभ में इसका उद्देश्य 2010 तक 6 से 14 वर्ष की आयु के सभी बच्चों को शिक्षित करना था। यानी कि इस योजना का मुख्य उद्देश्य था, ठीक है, 2010 तक की जो 6 से 14 वर्ष की आयु के जो बच्चे हैं जो पढ़ने नहीं जाते या फिर किसी वजह से पढ़ नहीं पाते हैं, ठीक है, तो उनको अनिवार्य शिक्षा और फ्री शिक्षा मिलनी चाहिए, ठीक है। सर्व शिक्षा अभियान योजना का ये था मुख्य उद्देश्य, उसके बारे में बेसिक परिचय समझ गए होंगे आप। अगला है कि तक्षशिला और नालंदा विश्वविद्यालय के बारे में परिचय दीजिए। ये दोनों क्वेश्चन बहुत ही पॉपुलर हैं, आज तक ऐसी कोई परीक्षा छूटी नहीं जिसमें दो क्वेश्चन ना आया हूँ, हमेशा आते हैं, तो इस बार भी आएंगे, तो जानते हैं इसके बारे में। तक्षशिला और नालंदा विश्वविद्यालय के बारे में। जबकि विश्व का दूसरा विश्वविद्यालय है, ध्यान से सुनेंगे, विश्व का दूसरा विश्वविद्यालय नालंदा विश्वविद्यालय है, जो कि मगध में वर्तमान बिहार राज्य के नालंदा जिला में स्थित है। कौन सा? नालंदा विश्वविद्यालय, ठीक है। और जो तक्षशिला है इसकी स्थापना सातवीं ईसा पूर्व में की गई थी। तक्षशिला विश्वविद्यालय में पूरे विश्व के दस हज़ार पाँच सौ से अधिक छात्र अध्ययन करते थे, यानी कि पहले के समय में। तो इस प्रकार बेसिक परिचय लिखेंगे, बाकी डिटेल में आप लोग इंटरनेट पर सर्च कर सकते हैं, गूगल कर सकते हैं। मैं आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सेलेक्ट करा रहा हूँ, बेसिक उत्तर प्रस्तुत कर रहा हूँ ताकि आप एक टैग लाइन पाके बना के भी लिख सकें, ठीक है। अगला प्रश्न है बेसिक शिक्षा के मूलभूत सिद्धांत। बेसिक शिक्षा के बारे में जानते हैं, इसके मूलभूत सिद्धांत के बारे में। तो उत्तर लिखेंगे जो सात वर्ष से लेकर चौदह वर्ष, सॉरी चौदह वर्ष या फिर चौदह आयु वर्ग के सभी बच्चों के लिए अनिवार्य एवं निःशुल्क प्राथमिक शिक्षा की व्यवस्था की जाए, ये किया गया था कि इसमें बेसिक शिक्षा के मूलभूत सिद्धांत थे, ठीक है। इसमें से पहला नंबर यही था कि सात वर्ष से लेकर चौदह वर्ष के सभी वर्ग के सभी बच्चों के लिए जरूरी शिक्षा और निःशुल्क शिक्षा यानी फ्री शिक्षा दी जानी चाहिए, इसकी व्यवस्था की गई है। दूसरा जो सिद्धांत था शिक्षा का माध्यम मातृभाषा, यानी कि जो भी हमारे देश की मातृभाषा है उसको ही पढ़ाना। और अगला जो सिद्धांत था वो संपूर्ण शिक्षा किसी आधारभूत शिल्प अथवा उद्योग पर आधारित हो, ठीक है, मतलब कि किसी न किसी माध्यम से आपको शिक्षा दी जानी चाहिए, ठीक है, किसी चीज़ को उद्देश्य मानकर, ठीक है, ताकि आप उसको पढ़ सके समझ सके। अगला था शिल्प का चुनाव बच्चों की योग्यता और क्षेत्रीय आवश्यकताओं के आधार पर किया जाए। तो इस प्रकार लिखेंगे बेसिक शिक्षा के मूलभूत सिद्धांत के बारे में। चार हैं, चारों लिख देंगे, पूरे नंबर मिलेंगे। अगला प्रश्न है कि उच्च शिक्षा के प्रमुख उद्देश्य बताइए। तो उच्च शिक्षा के प्रमुख उद्देश्य का मतलब ये हो गया, जैसे कि आप बीए कर रहे हैं, बीएससी कर रहे हैं, तो आप एक उच्च शिक्षा कर रहे हैं। तो अगर आप बीए कर रहे हैं तो उसका क्या उद्देश्य है, बीएससी कर रहे हैं तो उसका क्या उद्देश्य है, ठीक है। तो जैसे कि आप बीए कर रहे हैं तो आप उच्च शिक्षा में आ गए, ठीक है। तो उच्च शिक्षा जो आप बीए कर रहे हैं इसका उद्देश्य क्या है, यही क्वेश्चन है, ठीक है। तो उच्च शिक्षा का महत्व में आवश्यकताएं यानी कि उद्देश्य, पहला तो है छात्रों में व्यापक दृष्टिकोण उत्पन्न करने हेतु, ठीक है, कार्य कुशलता और नेतृत्व क्षमता का विस्तार करने हेतु। उसके बाद अगला था उच्च स्तर का उच्च स्तर का ज्ञानार्जन यानी कि ज्ञान प्राप्त करने, नए ज्ञान का आविष्कार और ठीक है, और यहाँ पर लिखा है कि आविष्कार और सत्यता की जानकारी हेतु, यानी कि क्या गलत है क्या सही है, ओके। उसके बाद विषय विशेषज्ञों के निर्माण हेतु, राष्ट्र के चाहुमुखी विकास हेतु। तो ये कुछ प्रमुख उद्देश्य हैं उच्च शिक्षा के, जो कि आपको ध्यान रखना है, ठीक है। इनके बारे में आपको ज़रूर पढ़ लेना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। एक दो बार आप पढ़ लेंगे तो आपको आसानी से समझ में आ जाएगा, एक बार पढ़ने से एक बार, ठीक है, आपको समझने में एक बार में नहीं आएगा। ये मैं आपको हमेशा बोलता, इस बार भी बोल रहा हूँ, तो दो तीन बार पढ़ेंगे समझ में आ जाएगा। अगला कि शिक्षा के मुख्य उद्देश्य कौन से हैं। अभी तक आपने देखा कि भैया उच्च शिक्षा के क्या उद्देश्य थे, अब जान लीजिए शिक्षा यानी कि जो नॉर्मल शिक्षा इसके क्या उद्देश्य हैं। तो पहला, मानव आत्मा का पोषण, जीवन के मूल्यों की प्राप्ति, पूर्णता की प्राप्ति, मानसिक अथवा आध्यात्मिक विकास, आचरण तथा नैतिक चरित्र का विकास होना, संतुलित व्यक्तित्व का विकास, उचित विकास तथा मूल्यांकन की प्राप्ति, आत्मसुरक्षा की तैयारी। यानी कि शिक्षा अगर आपको अच्छी मिलेगी तो आप एक परफेक्ट इंसान बनेंगे। और शिक्षा इसलिए दी जाती है, इसका उद्देश्य ये है कि मानव की जो आत्मा है वो पूरी तरह परफेक्ट रहे, ठीक है। परफेक्ट है मतलब ये संतुष्ट रहे। जीवन की मूल्यों को प्राप्त, जीवन में बहुत सारे ऐसे अवसर आते हैं, बहुत सारे ऐसे सिचुएशन आते हैं, तो वहाँ पे आपको क्या होगा कि आपको जानकारी होगी, आपके जीवन में कुछ ना कुछ मूल्य यानी कि आपको वैल्यू ऐड मिलेगी, ठीक है, ताकि आप आगे कुछ कर सकें। पूर्णता की यानी कि कोई काम करना चाह रहे हैं, कुछ भी करना चाह रहे हैं, तो पूर्णता आपको उसकी प्राप्ति हो। मानसिक तथा आध्यात्मिक यानी कि मन और आपका आध्यात्मिक जो विकास है वो शिक्षा का उद्देश्य है। इसी तरह आपको शिक्षा के उद्देश्य के बारे में लिखना बहुत पॉपुलर क्वेश्चन है भी। गुरुकुल से आपका क्या आशय है या फिर गुरुकुल के बारे में आप क्या जानते हैं? तो गुरुकुल जो पहले आप लोग देखते थे, जो बच्चे घर से बाहर जाके अपने गुरु के साथ आश्रम में पढ़ाई करते थे, ठीक है, तो उसी से संबंधित क्वेश्चन है। तो गुरुकुल के बारे में लिखेंगे। यदि हम शाब्दिक अर्थ पर जाएं तो गुरुकुल का अर्थ होगा गुरु का परिवार, यानी कि जहाँ पर गुरु हम लोगों को रह साथ में रहकर पढ़ाता है और वहीं पर हम रहते हैं, वहीं पर खाते हैं, वहीं पर पढ़ाई करते हैं। लेकिन गुरु कौन हो सकता है जिसके शिष्य हों। इसलिए गुरुकुल का अर्थ हुआ ऐसा स्थान जहाँ गुरु अपने शिष्यों के साथ रहें और उनका शिक्षा प्रदान करें। यदि गुरु गृहस्थ आश्रम में है तो वहाँ पर उनके साथ उनकी धर्मपत्नी भी रहती हैं, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे गुरुकुल। गुरुकुल का मतलब ये हो गया जहाँ पर बच्चे घर से बाहर चले जाते हैं और गुरुकुल में रहते हैं, वहीं पर रहते हैं, वहीं पर बना खाते हैं, वहीं पर पढ़ाई करते हैं, वहीं पर अपने गुरु के साथ अपना पढ़ाई वाला जो जीवन होता है वो व्यतीत करते हैं। ब्रिटिश कालीन शिक्षा, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसको भी पढ़ लीजिएगा, ठीक है। और राष्ट्रीय शिक्षा आंदोलन की उपलब्धियाँ, ये भी आप लोग थोड़ा रीड कर लीजिएगा, ठीक है। और चार पांच क्वेश्चन और इस वीडियो में इंक्लूडेड हैं जो कि आगे आपको पढ़ लेना है। पूरी पूरी पीडीएफ आपको टेलीग्राम व्हाट्सएप पे मिल जाएगी, तो वहाँ पे डाउनलोड करके इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चन देखें अगर आप अच्छे से तैयार कर लेंगे तो आप पासिंग मार्क तो पक्का ला सकते हैं। कम से कम पैंतीस से चालीस नंबर के जो प्रश्न हैं सिर्फ और सिर्फ इसी वीडियो से आएंगे, कम से कम की बात कर रहा हूँ, बाकी ज़्यादा भी आ सकते हैं। बाकी ये पीडीएफ आपको टेली व्हाट्सएप पे मिल जाएगी, मैसेज करके आप हमें हमसे प्राप्त कर लीजिएगा, ठीक है। और ये आपका अपना चैनल success2u है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ। जय हिंद।